So hi guys, what's up and welcome back to Aarambh Batch. And क्या हालचाल। पिछले लेक्चर में हम लोग नील बोर का structure of atom पढ़ रहे थे एंड नील बोर का मॉडल पढ़ते पढ़ते हम लोगों ने पिछले लेक्चर में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखी, एक रेडियस निकालना और एक वेलोसिटी निकालना। अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने आप लोगों को रेडियस का एक सिंपल फॉर्मूला पढ़ाया था, that is 0.53 n square upon Z angstrom. और वेलोसिटी का हमने सिंपल फॉर्मूला पढ़ा था 2.18 into ten to the power eight Z upon N, Z upon N meters per second. इन दो फॉर्मूले से मैं एक चीज आपको और बताना चाहूंगा कि यहां पर आप देखो रेडियस किसी भी एक एटम के अंदर, अगर ये आपका न्यूक्लियस है जिस पर जेड ई चार्ज है और एक इलेक्ट्रॉन जो कि इसके आसपास एक सर्क्यूलर पाथ में ट्याव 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 ट्याव, अगर इस सर्क्यूलर पाथ में वो घूम रहा है, अगर एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास एक सर्क्यूलर पाथ में घूम रहा है जिसका मास m है, वेलोसिटी v है और अंदर की तरफ इसको एक फोर्स खींच रहा है जिसको आपने बोला कूलम्बिक फोर्स, बाहर की तरफ इसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बैलेंस कर रहा है। इनफैक्ट न्यूक्लियस से अभी ये आर डिस्टेंस पर है। तो हम लोगों ने देखा था कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होता जाएगा, मतलब पहला शेल, फिर ये दूसरा शेल, फिर ये तीसरा शेल, फिर ये चौथा शेल, तो ये आपका फर्स्ट शेल, ये आपका सेकेंड शेल, ये आपका थर्ड शेल, ये आपका फोर्थ शेल। तो हमने पिछले लेक्चर में सीखा था कि जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल बढ़ता जाएगा रेडियस भी बढ़ता जाएगा, मतलब रेडियस और नंबर ऑफ शेल का डायरेक्ट रिलेशनशिप है। एज द रेडियस या as the distance between electron and nucleus increases the radius of atom increases. मतलब अगर आपका इलेक्ट्रॉन फर्स्ट शेल में है तो उसका रेडियस छोटा होगा, लेकिन अगर आपका इलेक्ट्रॉन फिफ्थ शेल में आ गया है तो इसका रेडियस बड़ा हो जाएगा, यानी radius of first shell will be smaller than radius of fifth shell. ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। अगर मैं वेलोसिटी की बात करूं तो velocity is inversely relationship with N. मतलब कि हमने देखा था कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर जाता जा रहा है उसकी वेलोसिटी डिक्रीज होना स्टार्ट हो रही है। तो ये कुछ डायरेक्ट रिलेशनशिप, मैं ये चाहूंगा कि मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, मेरे लाडले बच्चे इस बात को ध्यान रखें। सर ये दोनों रिलेशनशिप कहाँ एप्लीकेबल होंगे? For hydrogen only, for hydrogen only. Sir आपने ऐसा क्यों लिखा? Because hydrogen के लिए Z की वैल्यू हमेशा वन होती है, लेकिन अगर हाइड्रोजन के अलावा अगर आपके पास में Li di positive आता है, अगर आपके पास में हीलियम पॉजिटिव आता है, अगर आपके पास में बेरिलियम ट्राई पॉजिटिव आता है, तो इनके लिए फिर आप ये रिलेशनशिप डायरेक्टली नहीं लगाओगे, फिर इनके लिए आप ये वाला और ये वाला रिलेशनशिप लगाओगे, क्योंकि वहां पर इनके Z की वैल्यू भी आप लोगों को लिखनी पड़ेगी। तो ये कुछ बेसिक बातें हम लोगों ने पिछले लेक्चर में डिस्कस की थी। आज हम लोग गाइस आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टोटल मैकेनिकल एनर्जी की। हम लोग बात करते हैं total mechanical energy, total mechanical energy of an electron, जिसको आप लोग टी एम ई से डिनोट करेंगे। Now guys इसको कैसे डिफाइन करेंगे? सिंपल सी बात है, टोटल मैकेनिकल एनर्जी हो जाएगी kinetic energy of the electron plus potential energy of the electron के बराबर। नाउ मेरे प्यारे बच्चों, what is kinetic energy? We all know that kinetic energy T M E is equal to, kinetic energy is always equal to half m v square plus what is potential energy. देखो बच्चा, class 12th में जब आप लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रिसिटी नाम की जब आप लोग यूनिट पढ़ोगे, तब आपको एक बात समझ में आएगा कि अगर आपका एक बॉडी जिसका चार्ज लेट से Q2 है और एक बॉडी जिसका मास लेट से Q1 है, अगर ये पॉजिटिवली चार्ज है और अगर ये नेगेटिवली चार्ज है, तो इनकी पोटेंशियल एनर्जी आप लोग डिनोट करेंगे एक फॉर्मूला से, that will be equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two upon R. And हमेशा ध्यान रखना, जब कभी भी आप पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं for the charged particle, for the charged particle always mention, always mention the charge. जैसे आप लोगों को पता होगा, जब हम लोगों ने इसके पहले रेडियस और वेलोसिटी निकालने के लिए जो हम लोगों ने one by four pi epsilon naught Q one Q two upon R square का फॉर्मूला यूज किया था, वो अलग है, ये फॉर्मूला अलग है। प्लीज बच्चा लोग, ये फॉर्मूला पोटेंशियल एनर्जी का है, आप लोग इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मत समझ लेना।
या कूलम्बिक फोर्स, जो मैंने आपको सिखाया था ना पिछले लेक्चर में, कूलम्बिक फोर्स, मैंने कहा था कूलम्बिक फोर्स जिसको अपन सेंट्रीपिटल फोर्स भी बोलते हैं, that is one by four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. ये फॉर्मूला अलग है, ये फॉर्मूला अलग है। देखो इसमें आर है, इसमें आर स्क्वायर है, इसमें क्यू वन क्यू टू का अपन चार्ज मेंशन करेंगे, इसमें क्यू वन क्यू टू का अपन ने चार्ज मेंशन नहीं किया था। इसमें हमने बोला था कि क्यू वन तुम्हारा न्यूक्लियस है तो बस इसको जेड ई ले लो, और क्यू टू तुम्हारा इलेक्ट्रॉन है तो बस इसके चार्ज को ई ले लो। मतलब हमने इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर नेगेटिव चार्ज और न्यूक्लियस का पॉजिटिव चार्ज नहीं लिया था, हमने सीधा इसको Z E square upon R square लिख दिया था। यहाँ पर हमने किसी भी प्रकार से प्लस माइनस नहीं लगाया था। तो कूलम्बिक फोर्स अलग है, कूलम्बिक फोर्स हम लोगों ने रेडियस और वेलोसिटी में इस्तेमाल किया था, यहाँ पर potential energy is a different thing. जब कभी भी एक बॉडी जिस पर पॉजिटिव और एक बॉडी जिस पर नेगेटिव चार्ज है, जैसे इस पर पॉजिटिव है इस पर नेगेटिव है, तो इन दोनों के बीच में जो एक एनर्जी डेवलप होगी that will be potential energy and it is denoted by Q one Q two by R square. तो अब यहां पर आप देखो, what is Q one? Q one is plus Z E because it is the charge of nucleus, and what is Q two? It is the charge of electron that is minus E. तो यहां पर मैं क्या करने वाला हूं, यहां पर मैं इसको ऐसा लिखने वाला हूं, Z E positive multiply by minus E. अब आप खुद इस बात को देखने वाले हो कि प्लस जेड ई और माइनस जेड ई जब मल्टीप्लाई होंगे तो नेट चार्ज यहां पर नेगेटिव हो जाएगा, साइन नेगेटिव आ जाएगा, तो ये positive will change into negative और अब ये मुझे दिखने लगेगा जेड ई स्क्वायर। तो जो इक्वेशन मैंने अभी आप लोगों की लिखी है, आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप लिखनी है, मैंने बोर्ड पर जगह बचाने के लिए वहीं पर रब करके लिख दिया। Now guys हम आगे बढ़ते हैं और एक बात मैं आपको वापस याद दिलाऊंगा, एक बात मैं आपको वापस याद दिलाऊंगा कि जब हम लोगों ने इस डायग्राम को इनिशियली पढ़ा था तो मैंने आपसे कहा था कि इलेक्ट्रॉन को अंदर की ओर एक फोर्स खींच रहा है जिसको आप लोग बोलते हैं कूलम्बिक फोर्स। कूलम्बिक फोर्स, तो Coulombic force was denoted by one by four pi epsilon naught Z E square upon R square, and इसको इक्वली बैलेंस करता है बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जिसको हम लोगों ने सूडो फोर्स बोला था, and that is M V square upon R. याद आ गई ये इक्वेशन? हम लोगों ने रेडियस और वेलोसिटी कैलकुलेट करते वक्त हमने इन्हीं दो इक्वेशंस का इस्तेमाल किया था और फिर हमने Bohr's quantization M V R is equal to N H upon two pi में वैल्यूज रख के दोनों वैल्यू निकाल ली थी। हम वो वैल्यू का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस रेडियस से इस रेडियस को कट कर देंगे। Now this equation will be M V square is equal to one upon four pi epsilon naught Z E square by R. ये कैसी दिखने लगेगी, M V square is equal to one by four pi epsilon naught Z E square upon R. अब एक काम करो, इस वैल्यू को ऐसी की ऐसी उठा के यहाँ पे रख दो। तो लेट से ये तुम्हारी इक्वेशन नंबर, ये वो वन थी, टू थ्री फोर, ये इक्वेशन नंबर अपनी फाइव है और ये अपनी इक्वेशन नंबर वन है। तो put the value of equation one in equation five. समझ में आ गई बात? तो अब ये कैसा दिखने लगेगा, तो total mechanical energy will be like one upon two bracket में ये पूरा का पूरा एम we square की जगह मैं पूरा का पूरा ही उठा के लिख दूंगा, that is one by four pi epsilon naught Z E square upon R minus one by four pi epsilon naught Z E square upon R. अब आप खुद यहां पर एक बात ऑब्जर्व करो, आप खुद यहां पर एक बात ऑब्जर्व करो कि इसमें ये वाली टर्म और ये वाली टर्म एग्जैक्टली सेम है, बस ये वाली टर्म हाफ है और ये वाली टर्म अल्टीमेटली वन है, ये वन है और ये हाफ है। तो जब वन में से हाफ जाएगा, और क्योंकि हाफ पहले है यानी छोटी वैल्यू पहले है और बड़ी वैल्यू बाद में, और बड़ी वैल्यू के आगे माइनस है, तो नेट आपको वैल्यू क्या मिलेगी, one by two multiply by one by four pi epsilon naught multiply by Z E square upon R, and that is the net value of total mechanical energy. जरा इसको नोट करो, इस वैल्यू का भी खत्म नहीं हुआ है खेल, अभी अपन आगे और बढ़ेंगे, यहां तक का जल्दी से नोट करो, नोट करो, नोट करो, नोट करो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग, प्लीज मेरे गुलजारी लालो, मेरे लाडलो, प्लीज इसको नोट करो, ठीक है। आगे बढ़े, पक्की बात, श्योर शॉट। चलिए, तो ये इक्वेशन, ये इक्वेशन में रब करके मैं यहाँ पर वापस आऊँगा, मैं टोटल मैकेनिकल एनर्जी को भी रब ही कर देता हूँ और इसको लेकर मैं वापस से यहाँ पर लिखूंगा that now आपकी total mechanical energy will become equal to minus one by two multiply by one by four pi epsilon naught Z E square upon R. ठीक है, अब देखो एक काम करते हैं, ये रेडियस का जो फॉर्मूला मैंने यहां पर लिख रखा है, क्यों ना मैं इसको उठाकर इधर पुट कर दूं। तो put the value of radius in this, तो अब मुझे टोटल मैकेनिकल एनर्जी कुछ इस प्रकार दिखने लगेगी, minus one by two multiply by one by four pi epsilon naught multiply by Z E square upon Four pi epsilon naught, four pi epsilon naught N square H square, और ये जो नीचे का है four pi square M Z E square, ये ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा four pi square M Z E square. I think इतना बेसिक तो हमको पता है। ये वैल्यू उठा के जब अपन नीचे रखेंगे तो एक्चुअली ये पूरी डिजिट यहाँ नीचे दिखनी थी, four pi square M Z square, और बाद में ही ऊपर चली जाएगी, तो मैंने डायरेक्टली लिख दी। अब यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि इस टू से इस फोर को मैं कट कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ। अब यहाँ पर मुझे अल्टीमेटली क्या दिख रहा है, मुझे यहाँ पर दिख रहा है माइनस माइनस जेड स्क्वायर ई की power four pi square M divided by four pi epsilon naught का square N square H square, and this is the value and this is the formula for your total mechanical energy. चलिए एक काम करते हैं, इसमें जो कांस्टेंट टर्म्स है, इसमें मेरा बच्चा लोग आपकी जो कांस्टेंट टर्म्स है उनको अलग कर लेते हैं। भाई क्या क्या है मेरी कांस्टेंट टर्म्स? जेड मुझे नहीं पता क्योंकि ये तो एटॉमिक नंबर है, हाँ तो कांस्टेंट टर्म है ई की power four pi square and mass of the electron divided by four pi epsilon naught का स्क्वायर, ये भी एक कांस्टेंट वैल्यू है, और H square multiply by Z square upon N square. जब आप इसकी सबकी वैल्यू रखोगे, I hope आपको पिछले लेक्चर में सबकी वैल्यू पता है, this is Planck's constant 6.626 into ten to the power minus thirty four joules seconds, this is one by four pi epsilon naught nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square, mass of electron is nine point one into ten to the power minus thirty one kgs, pi की वैल्यू 3.14 एंड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. तो जब आप ये सारी वैल्यूज रखोगे you will be getting minus thirteen point six. आपको यहाँ क्या वैल्यू मिलेगी, minus thirteen point six multiply by Z square upon N square and unit will be electron volts and it is denoted by E N. किताबों में आपको ये ई एन से डिनोट होगा, that is energy of electron in the nth shell. इसको क्या लिखा जाएगा, energy of electron in the nth shell.
अब यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन जिस भी शेल में होगा वो शेल में आप वैल्यू रखो, Z की वैल्यू रखो, आपको एनर्जी मिल जाएगी। So this is the formula for, this is the formula for the energy of electron in the nth shell. जरा इसको नोट करो, अभी पिक्चर खत्म नहीं हुई है मेरे प्यारे बकूड़ो, अभी तो ये शुरुआत है, अभी और बेसिक बेसिक बातें सीखनी है। गाइस बहुत बारीक कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत बारीक कॉन्सेप्ट्स हैं। इजी वे में अगर सीखोगे, जितना जितना मैं लिखाता जा रहा हूँ वो लिखते चलोगे तो आनंद की अनुभूति होगी, बोलोगे अपुनिज भगवान है। लेकिन अगर ज़्यादा दिमाग लगाया तो फिर शायद खुद से कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए जो मैं बता रहा हूँ उसको देखो, उसको फील करो। यहां तक की बात फील हो गई सबको? Energy of electron in the nth shell मिल गया आप लोगों को। अब मैं सब कर, रब करने वाला हूं। I am going to rub each and everything. And अब मैं यहां पर ये वाला फॉर्मूला ऊपर बना के लिख देता हूं, यहां पर कहीं पर लिख देता हूं, ताकि हम लोगों को एक और इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में पता चल जाए कि हाँ ठीक है भैया, हमें पता चल गया that energy of electron in the nth shell is minus thirteen point six, minus thirteen point six and it is, मैंने जेड स्क्वायर ऊपर लिया था ना, ठीक है, मेरे को लगा मैंने कुछ गलती कर दी, Z square upon N square electron volts. Now guys एक बात यहां से आप समझने की कोशिश कीजिएगा, ये एनर्जी अभी इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में है, इसकी यूनिट क्या है? इसकी यूनिट है इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स। प्लीज इस बात का खासा ध्यान रखिएगा। अभी जब हम आगे चलेंगे और जब हम लोग नील बोर के बाद में रिडबर्ग अंकल की बात करेंगे, एक रिडबर्ग कांस्टेंट आएगा जब मैं लाइन स्पेक्ट्रम पढ़ाऊंगा तब, तब इस बारे में हमें और अच्छी और प्यारी प्यारी चीज पता चलेगी। एक आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं that one electron volt is always equal to one point six into ten to the power minus nineteen joules. मतलब अगर आप लोगों को, क्योंकि ये एनर्जी की यूनिट है, electron volts is the unit of energy, तो अगर आपको ये वैल्यू जूल्स में चाहिए तो आप इसमें 1.6 का मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो आपको एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दिखने लगेगी minus two point one eight into ten to the power minus eighteen Z square upon N square joules. आपको जो भी फॉर्मूला यहां से उठाना हो आप बेखौफ होकर, निश्चिंत होकर आराम से उठाओ, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। आगे बढ़ने से मैं एक पहले एक बात और बता दूं that this constant was named as Rydberg constant. इस कांस्टेंट को रिडबर्ग कांस्टेंट बोला जाएगा। वो मैं अभी नहीं सिखाऊंगा, वो मैं आगे सिखाऊंगा स्पेक्ट्रम्स पढ़ाने के बाद। जब मैं आपको स्पेक्ट्रम पढ़ाऊंगा तब मैं आप लोगों को ये चीज पक्का सिखाऊंगा। तो गाइज विद this हम लोगों ने energy of electron in the nth shell के बारे में स्टडी कर लिया। Now guys star बनाकर एक सवाल लिखो that why the energy of electron is negative. Sir negative energy का हमको लफड़ा समझ में नहीं आया, बहुत गहराई में उतरने वाले हैं चीज की, प्लीज एक बात समझिएगा। देखो इमेजिन करो आप एक घर में रह रहे हो या आप एक हॉस्टल में रह रहे हो, लेट्स से, या आप एक क्लास में पढ़ रहे हो, क्लास में एक टीचर पढ़ा रहा है जिसे मैं पढ़ा रहा हूं, आप मेरी क्लास में पढ़ रहे हो। So now there is an attraction between you and me. Now अगर आप लोगों की आज पढ़ने की इच्छा नहीं है, आप क्लास के बाहर जा रहे हो, लेकिन आपका मन क्लास के बाहर जा रहा है, लेकिन मैं आपको क्लास के बाहर नहीं जाने दे रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैंने आप लोगों को पकड़ रखा है, आप लोगों को मेरी वजह से क्लास के बाहर जाने की परमिशन नहीं है। ठीक उसी तरह, ठीक उसी तरह जब एक न्यूक्लियस के आसपास अगर इलेक्ट्रॉन घूमता है, भले ही वो कोई से भी शेल में हो, भले ही वो कोई से भी शेल में घूम रहा हो, न्यूक्लियस के द्वारा इस इलेक्ट्रॉन पर एक अट्रैक्टिव फोर्स हमेशा लगाया जाएगा। न्यूक्लियस के द्वारा इस इलेक्ट्रॉन पर एक अट्रैक्टिव फोर्स हमेशा लगाया जाएगा, हमेशा लगाया जाएगा। इस वजह से इलेक्ट्रॉन एक अट्रैक्शन फील करेगा और वो अपनी एनर्जी को, वो अपनी एनर्जी पर एक नेगेटिविटी फील करेगा, एक अट्रैक्टिव फोर्स फील करेगा। तो ये जो नेगेटिव साइन आ रहा है ना आपकी एनर्जी पर, दैट मीन्स कि इलेक्ट्रॉन के पास में अभी इतनी एनर्जी नहीं है कि वो एटम को छोड़ के निकल जाए। लेकिन, लेकिन अगर आपके इलेक्ट्रॉन के ऊपर लगी एनर्जी अगर जीरो हो जाए, इसका ये मतलब है कि अब आपका एटम जो है वो आयोनाइज हो चुका है। दैट मीन्स आपका इलेक्ट्रॉन आपके एटम को छोड़ के भाग चुका है, जो अपन मेटल्स में देखते हैं। तो यूजुअली ई एन की वैल्यू जीरो होने का यही मतलब होता है कि आपका एटम आयोनाइज हो चुका है, आपका इलेक्ट्रॉन इनफाइनाइट शेल में पहुंच चुका है। यहां पर आपको ऐसा बोला जा सकता है कि आपका इलेक्ट्रॉन तो सर इनफाइनाइट शेल में पहुंच गया है, यानी वो इतना दूर निकल गया है, इतना दूर निकल गया है कि न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को पकड़ ही नहीं पाया, गया, खत्म, टाटा बाय बाय, गया।
क्या ये बात समझ में आ रही है बच्चा लोग? सो that means कि आपके इलेक्ट्रॉन पर अगर नेगेटिव एनर्जी है, that means वो अभी न्यूक्लियस के कांटेक्ट में है, वो अभी न्यूक्लियस के कांटेक्ट में है। क्या ये बात समझ में आ रही है मेरा प्यारा प्यारा बच्चा लोग? Is there any problem? लेकिन अगर आपके इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज हो जाए तो तो ठीक, नेगेटिव एनर्जी आ जाए तो तो ठीक, लेकिन अगर जीरो हो जाए मतलब वो इनफाइनाइट शेल में चला गया। यहां पर इस डेरिवेशन से मुझे एक बात हमेशा दिख रही है that E N is inversely proportional to minus one upon N square. मतलब as the number of shell increases, मतलब जैसे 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 आपका इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर जाता जाएगा, फर्स्ट शेल से सेकेंड, सेकेंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, फिफ्थ से सिक्स, सिक्स से सेवन, उसकी एनर्जी डिक्रीज होती जाएगी, I would say less negative होती जाएगी। और लेस नेगेटिव होने का मतलब क्या है? Nucleus starts losing control over electron. Nucleus electron पर कंट्रोल लूज करना चालू कर देगा और जैसे ही ये वैल्यू ई एन की जीरो या पॉजिटिव की तरफ जाएगी, that means तुम्हारा इलेक्ट्रॉन एटम को छोड़ के गया, खत्म, टाटा बाय बाय हो गया। क्या ये चीज क्लियर हो गई मेरा बच्चा लोग? अब एक बात अपन इमेजिन करते हैं, लेट से हमारे पास में in hydrogen atom, in hydrogen atom let's find the energy of electron in first, second, third, fourth, fifth shell. Likewise अपन सबके अंदर फाइंड करने की कोशिश करते हैं। चलिए हम लोग सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट शेल की। तो फर्स्ट शेल में फॉर्मूला क्या लगेगा? E one. Sir आपने वन क्यों लिखा? क्योंकि मेरा इलेक्ट्रॉन फर्स्ट शेल में है। Minus thirteen point six multiply by, भाई हाइड्रोजन एटम के लिए Z की वैल्यू तो हमेशा वन होगी, तो there is no need to discuss about this. तो ये हो जाएगा one square upon first shell में, इसलिए one square electron volt. So therefore minus thirteen point six electron volt will be the energy of electron in the first shell. Very negative, very negative मतलब highly attracted by nucleus, Highly attracted by nucleus चाचा। न्यूक्लियस चाचा ने पूरी ताकत से इस ससुरे इलेक्ट्रॉन को पकड़ रखा है, इसके पास में एनर्जी नाम की कोई चीज ही नहीं है। समझ में आ रही है? इसकी potential energy या इसकी एनर्जी बहुत नेगेटिव है। सेकेंड, चलिए एनर्जी इन सेकेंड शेल की बात करते हैं। Minus thirteen point six multiply by one का स्क्वायर तो वन ही होगा, और सेकेंड शेल में है ये, तो सेकेंड शेल का स्क्वायर एन स्क्वायर क्या होगा, फोर। तो क्या मैं डायरेक्टली इसको वन बाय फोर लिख दूं इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स, तो माइनस क्या होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, फोर फोर ज़ा sixteen, minus three point four electron volt, एकदम कम हो गए। Value will become less negative. ये मोर नेगेटिव थी, ये लेस नेगेटिव हो गए, मतलब न्यूक्लियस की ताकत कमजोर पड़ी। अगर मैं एनर्जी इन थर्ड शेल निकालना चाहूं तो वैल्यू हो जाएगी minus thirteen point six multiply by one upon nine E V. Sir nine कैसे आया? क्योंकि मेरे शेल की वैल्यू थ्री है, my electron is in third shell and third shell का square is nine and Z की वैल्यू तो वन ही कांस्टेंट चलेगी क्योंकि मैंने हाइड्रोजन एटम की बात की है। सो ये हो जाएगा माइनस नाइन वन ज़ा नाइन, फोर कैरी, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, वन कैरी, नाइन वन ज़ा nine, minus one point five one electron volts. आप ऐसे इसे फोर्थ शेल के लिए भी निकाल सकते हैं। So E four will become equal to minus thirteen point six multiply by one upon sixteen E V. Sir one upon sixteen क्यों लिखा आपने? क्योंकि यहाँ पर चौथे शेल है और ये हो जाएगा आ, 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 फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अच्छा, इसको आप डिवाइड कैसे करेंगे? थर्टीन पॉइंट सिक्स को अपन सिक्सटीन से डिवाइड करें, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, जीरो पॉइंट फोर एट ज़ा thirty two, zero point eight five. क्या मैंने सही लिखा? क्या मैंने सही लिखा? हाँ, तो approximately minus zero point eight five electron volts. तो मेरा प्यारा बच्चा लोग, इस तरीके से आप लोग खुद देखते जाओगे कि जैसे जैसे आपका इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर जाता जा रहा है, इसका नंबर ऑफ शेल बढ़ता जा रहा है, दूर दूरी पर जाता जा रहा है, ये इसकी value less and less and less and less negative होती जा रही है। तो this is how you will find the energy of an electron in the nth shell. जो भी शेल होगा उसके अंदर इसको निकाल सकते हैं। क्या ये बात क्लियर मेरा प्यारा बच्चा लोग? क्या इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत? पक्का? एक सवाल करके देखें। Are you ready to do a question? वैसे ये सब सवाल ही है, अगर आप ये वैल्यू डायरेक्ट याद कर लो तो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन jee में तीन चार बार पूछा जा चुका है और डायरेक्टली पूछा जा चुका है और हाइड्रोजन के लिए पूछा जाता है। लेकिन फिर भी हमने एक दो तीन चार सवाल कर लिए, फिफ्थ वाला आपके लिए होमवर्क है, आप फिफ्थ वाले के लिए खुद करके देखो, it's like homework for you.
आई बात समझ में? चलो एक क्वेश्चन और लगा के देख लेते हैं भाई। एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, अब आप एक काम करो, ये क्वेश्चन आप सभी चीज के लिए लगा के देख लो। यहां पर अपन एक डायरेक्ट रिलेशनशिप जरूर लिखेंगे that energy of electron is inversely proportional to minus n square electron volts. Question ये है, find the radius, velocity and energy of electron in the second shell of beryllium tripositive ion. बहुत इजी है सर, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर 4 होता है, तो Z की वैल्यू 4 होगी बेरिलियम के, और N की वैल्यू यहां पर हम 2 लेकर चलेंगे क्योंकि आपने सवाल में सेकेंड शेल पूछा है। चलिए रेडियस का फॉर्मूला मैं यहां से पिक करूंगा, 0.53 n square upon Z angstrom. Value put up करने पर मुझे मिलेगा 0.53 मल्टीप्लाई बाय एन की वैल्यू मैं यहां पर 2 रखूंगा, 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4, डिवाइडेड बाय एटॉमिक नंबर भी हो जाएगा 4। Understanding the issue, understanding the point भाई, hydrogen, helium, lithium, beryllium, atomic number 4 होगा, तो आंसर हो जाएगा 0.53 एंगस्ट्रॉम। अगर आपको इसको मीटर्स में कन्वर्ट करना है तो 0.53 into ten to the power minus ten metres. आइए वेलोसिटी की तरफ चलते हैं। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है? 2.18 into ten to the power 8 Z by N metres per second. What is the value of Z? Sir Z की वैल्यू तो यहां पर होगी 4, तो Z की वैल्यू हो गई 4 और N की वैल्यू हो जाएगी 2 मीटर्स पर सेकेंड। ये 2 टाइम्स कट जाएगा, ये हो जाएगा 4.36 into ten to the power 8 metres per second. That will be velocity. बहुत इजी चल रहा है लफड़ा, देखो आप समझ में आ रहा है आप लोगों को। अच्छा, अगर हम यहाँ पर एनर्जी की बात करें इन सेकेंड शेल की, तो E second minus thirteen point six into Z square. Now Z is 4, तो 4 का square will be 16 and N का square will be 4 electron volts, तो 4 4 ज़ा 16, तो ये वैल्यू जाएगी माइनस सिक्स फोर ज़ा twenty four, two carry, four three ज़ा twelve plus two fourteen, one carry, minus fifty four point four electron volts is the answer. अगर आपको ये जवाब जूल्स में चाहिए then use this formula.
तो बच्चा लोग, चीज़ बहुत आसान है, चीज़ बहुत ज़्यादा इजी है। फॉर्मूला वगैरह यूज़ करने का आप लोगों को सिस्टम पता होना चाहिए, बाकी सब तो मोह माया है जीवन की। <laughs> ठीक है, एक छोटा सा अपडेट, वैसे तो ये अपडेट आप लोगों के लिए नहीं है, अगर आप किसी 8, 9th और 10th के बच्चे को जानते हो जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है, जो आप लोगों ने शायद मिस कर दिया होगा, 8, 9th और 10th का बच्चा जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है jee neet जैसे एग्जाम्स के लिए, NTSE ओलंपियाड्स के लिए, तो उसके लिए गाइस एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि मैंने अनअकैडमी पर एक, अम, कैटेगरी पर ज्वाइन किया है और वो कैटेगरी सिर्फ 8, 9th और 10th के बच्चों के लिए है, अर्ली फाउंडेशंस के लिए। उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। उन डिजायरेबल बच्चों के साथ, उन नीडी बच्चों के साथ जिनको उस चीज़ की नीड है, ज़रूर शेयर कीजिएगा। I think आप लोगों को अब इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। क्या ये बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया? चलिए ग्रेट। तो गाइस आज का लेक्चर अपन यहीं ख़त्म करते हैं एंड, uh, अब अगले लेक्चर में हम लोग हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम्स पढ़ेंगे, line spectrums. And line spectrum में मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि एनर्जी का या तो ये फॉर्मूला, आई थिंक ये नहीं, ये वाला फॉर्मूला प्लीज़ याद कर लीजिएगा। देखो मैंने बहुत सारे वीडियोस, लेक्चर वगैरह सब चेक करें, वहाँ पर इलेक्ट्रॉन का एनर्जी का वो कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला यूज़ किया जाता है, पाई स्क्वायर ई की पावर 4, वो वाला, उसकी ज़रूरत ही नहीं है। हम डायरेक्टली वैल्यूज़ रख के काम कर सकते हैं। हमें वैल्यूज़ रख के फॉर्मूला लाने से मतलब है, हमें फॉर्मूला किस पैटर्न से आया उससे कोई मतलब नहीं, ना तो तुम्हारे स्कूल में पूछा जाएगा, ना jee में, ना neet में, ना बोर्ड्स में। तो जो चीज़ पूछी जाएगी हम उस पर फोकस करें। तो आज का लेक्चर मैं यहीं ख़त्म करूंगा, इसके आगे की बात I will do in the next lecture. So that's all for today, bye bye and have a great day मेरे प्यारे बच्चों।